दिशा पाटनी की फिल्म बागी ने बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। महज पैंसठ करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने जहां बॉक्स ऑफिस पर एक सौ तीस करोड़ से ऊपर की कमाई कर ली है, तो वहीं वर्ल्ड वाइड ये फिल्म दो सौ करोड़ के क्लब में शामिल हो चुकी है। दिशा फिलहाल बॉयफ्रेंड टाइगर श्रॉफ के साथ अपनी इस फिल्म की सक्सेस एंजॉय कर रही हैं। हाल ही में वे बांद्रा के एक पॉपुलर रेस्तरां में पहुंची थीं। दिशा ने यहां पर्पल कलर की ट्यूब टॉप के साथ डेनिम स्कर्ट कैरी की थी। खास बात ये थी कि दिशा ने इसके साथ एक वाइट कलर का स्लिंग बैग भी कैरी किया था, जिसकी कीमत पाँच लाख चौवन हजार पाँच सौ रुपए थी। यही वजह रही कि वे रेस्तरां में सेंटर ऑफ अट्रैक्शन भी बन गई। बरेली में जन्मी दिशा साइंटिस्ट बनने का सपना देखती थीं, लेकिन दो हज़ार ग्यारह में लखनऊ की एमिटी यूनिवर्सिटी में बायोटेक की पढ़ाई के दौरान उन्होंने मॉडलिंग शुरू की। डैश दिशा बचपन से ही पढ़ने में तेज रहीं, इसी वजह से साइंटिस्ट बनने का सपना देख रही थीं। हालांकि किस्मत ने उनके लिए कुछ और चुना था। डैश दो हज़ार ग्यारह में लखनऊ एमिटी यूनिवर्सिटी में बायोटेक की पढ़ाई करते हुए उन्होंने फैशन की फील्ड में अपनी किस्मत आजमाई और दो हज़ार तेरह में फेमिना मिस इंडिया इंदौर की रनर अप रही हैं। डैश लखनऊ में कॉलेज के दौरान फेयरवेल पार्टी में दिशा को मिस कॉलेज चुना गया। इसके बाद उन्होंने मिस लखनऊ कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया। मिस लखनऊ बनने के बाद वे पेंटालून मॉडल में फर्स्ट रनर अप रहीं। दो हज़ार पंद्रह में दिशा कैडबरी डेयरी मिल्क के एक एड में नजर आई। इसी साल उन्होंने एक मोबाइल कंपनी के एड में भी काम किया। डैश इसी के बाद तेलुगु फिल्मों के डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ ने उन्हें मूवी लोफर के लिए कास्ट किया। यहीं से दिशा की फिल्मों में एंट्री हुई।